हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब और क्या हाल समाचार हैं आपके। सबसे पहले तो उम्मीद करता हूं कल जो ट्विटर पर, यूट्यूब पर पीजीआईएल और एचएएल का ट्रेड दिया था, आज उससे आपने बम्पर प्रॉफिट कमाया होगा। और अगर नहीं कमाया है तो फिकर नॉट, आज भी हम कुछ ट्रेड देंगे। लेकिन उससे पहले अभी जो सबसे ट्रेंडिंग न्यूज चल रही है वो है चाइना के taiwan पर शायद अटैक कर सकता है, इससे जुड़ी खबर, जहां पर कहानी ऐसी बन रही है कि शायद world war 3 हो सकता है। और इन्वेस्टर भाई लोग परेशान हैं कि अगर ऐसा कुछ हो गया तो क्या होगा, क्योंकि ऑलरेडी जब रशिया और यूक्रेन का मामला क्रिएट हुआ था तो stock market पर इंपैक्ट आया था। तो आज की वीडियो को बहुत ध्यान से आखिर तक सुनिएगा, क्योंकि आखिर में ही मैं करता हूं अपनी बात, यानी भाई वाली बात, जिससे आपका सारा कॉन्सेप्ट क्लियर हो सके। लेकिन उससे पहले सिलसिलेवार तरीके से आखिर क्या हो रहा है, क्यों हो रहा है, ये भी समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर वर्ल्ड वॉर का मतलब है क्या कि वॉर अगर कहीं दो कंट्री के बीच में शुरू हो रहा है तो फिर उसमें डायरेक्ट या इनडायरेक्ट इन्वॉल्वमेंट अदर कंट्री का शुरू होता है, और तब एक के बाद दूसरी, दूसरी के बाद तीसरी कंट्रियां जुड़ने लगती हैं और वो एक कंट्री लेवल पर अटैक या वॉर शुरू हो जाता है मैक्सिमम कंट्री का। जैसे अगर अभी बात करें तो वर्ल्ड वॉर की कंडीशन नहीं आई, बट एक छोटे से ट्रेलर के रूप में आप देखें कि रसिया और यूक्रेन का वॉर हुआ तो अमेरिका सपोर्ट कर रहा है बाहर से, लेकिन अगर अमेरिका अंदर से सपोर्ट करता तो शायद मामला कुछ और भी निकल के आ सकता था। तो अब taiwan क्यों जरूरी है अमेरिका के लिए भी, यह भी जानना बहुत जरूरी है। तो देखिए, रसिया के यूक्रेन पर हमले से पूरा अगर वर्ल्ड कहें तो डरने लगा था, क्योंकि चाइना एक लंबे समय से, क्योंकि चाइना और taiwan के बीच 40 इयर्स से इशू चल रहे हैं, तो वहां पर यह लेटेस्ट होने लगा कि जिस तरीके से रशिया ने यूक्रेन पर अटैक करके उसको अपना बनाने की कोशिश की, चाइना भी कर सकता है। और ये दिनों दिन दिनों दिन दिनों दिन बढ़ता जा रहा था, क्योंकि china taiwan को अपना एरिया मानता है, अपना प्रांत मानता है और उसे अपनी भूमि में मिलाने का प्रण कर रखा है। यानी रसिया यूक्रेन के बाद ऐसा माना जा रहा है कि नेक्स्ट कहानी अगर शुरू होती है तो वो होगी चाइना और taiwan से। तो वर्ल्ड वॉर रूप में वहां पर एक वॉर की सिचुएशन क्रिएट हो सकती है। लेकिन यहां पर एक जैसे ट्विस्ट जापान का, दूसरे वर्ल्ड वॉर के बाद जापान का जो संविधान था उसका जो अनुच्छेद 9 था उसको अमेरिकी सेना ने लिखा था, और इसमें कहा गया था कि जापान युद्ध से दूर रहेगा और इंटरनेशनल जितने भी इश्यूज होते हैं उसको निपटाने के लिए ताकत का इस्तेमाल नहीं करेगा, परहेज करेगा।
लेकिन जापान में ज्यादा लोग इस बात पर जोर देते हैं कि रूस ने यूक्रेन में जो हमला किया वो एशिया में नहीं होना चाहिए चीन की तरफ से, क्योंकि चीन किसी भी कंट्री के लिए सगा नहीं है, ये आप भी जानते हैं। वहां पर चीन देख लीजिए, उत्तर कोरिया देख लीजिए, अपनी मिसाइल पावर को बढ़ा रहे हैं। और इन सब चीजों पर जापान के प्रधानमंत्री ने चिंता जताई। चीन ने क्या किया, जापान के सेनकाकू द्वीप के समूह के आसपास अपनी एक्टिविटी को बढ़ा दिया। और फिर जब यूक्रेन पर हमला हुआ, वैसे ही जापान की जो सत्तारूढ़ पार्टी है एलडीपी, उन्होंने ज्यादा मजबूत रक्षा नीति पर फोकस किया और अगले पांच साल के लिए रक्षा पर खर्च का जीडीपी एक परसेंट से दो परसेंट करने का प्रस्ताव दे दिया। अब यहां पर आप ये जानिए कि जापान दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी इकोनॉमी है और जापान अगर अपनी जीडीपी को दो परसेंट करता है एज पर खर्चा, रक्षा पर खर्च करने के लिए, तो दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी सैन्य ताकत बन जाएगी। जबकि जापान अभी रक्षा पर खर्च करने के मामले में नाइन्थ नंबर पर है। क्यों है? क्योंकि वो संविधान में जो नाइन्थ अनुच्छेद था उसको वो पालन कर रहा था। बट ये मामला होने के बाद एक हर कंट्री के मन में डर क्रिएट हो गया। यानी अगेन जैसे रसिया यूक्रेन में बाहर से अमेरिका वॉर कर रहा, वॉर के लिए सपोर्ट कर रहा था, अगर china taiwan में होता है तो वहां पर तीसरा नाम आ रहा है जापान का, चौथा नाम आ रहा है अमेरिका का और एशिया के कई कंट्री का। तो यानी जैसे ही रूस और यूक्रेन का मामला हुआ, जापान अलर्ट हुआ और 77 ईयर बाद अपनी ताकत को वापस से अव्वल दर्जे के करने पर लग गया और निशाने पर चीन। अब यहां पर चीन, जापान की राजधानी टोक्यो में पिछले महीने क्वाड बैठक के बाद एक ज्वाइंट स्टेटमेंट दिया गया। इस ज्वाइंट स्टेटमेंट की बड़ी ही खासियत है, कहीं भी रूस का जिक्र नहीं हुआ, कहीं भी चाइना का जिक्र नहीं हुआ, और ये हैरत अंगेज था। हैरत अंगेज क्यों? क्योंकि ये थी कूटनीति। क्यों नहीं रूस और चाइना का जिक्र किया गया? तो अमेरिका, जापान, ऑस्ट्रेलिया दक्षिण सागर में, जो चीन का दक्षिण सागर है, ताइवान पर चीन के किसी भी हमले को रोकने के लिए नाटो की तरफ से एक संयुक्त मोर्चा बनाना चाहते हैं और उनकी कोशिश है भारत ताइवान के पक्ष में बन रही मोर्चाबंदी में शामिल हो जाए। और भारत को अपने फेवर में करने का रास्ता सिर्फ यही है कि आप रसिया का नाम ना लें, और इसीलिए इन्होंने रसिया का नाम नहीं लिया।
जिससे एक पॉजिटिव सेंटिमेंट्स इंडिया के पास भी आया। वहीं पर एशियन कंट्री की भावनाओं का ख्याल करते हुए कि अभी जब कुछ हुआ नहीं है तो हम पहले से चाइना का नाम लेके माहौल को क्यों खराब करें, माहौल को खराब करने की कोशिश नहीं की गई। तो इस तरीके से रसिया चाइना का नाम बिना लेते हुए एक ग्रुप बनाने की कोशिश की गई कि कल के डेट में अगर अटैक होता है तो कौन-कौन कंट्री मिलके रोकेगी। रिपोर्ट में कहा गया है कि अमेरिका की कोशिश है कि चाहे जो taiwan पर हमला होगा उसकी सूरत में वो अकेले चाइना से भिड़ने नहीं जाएंगे, ये पूरा इस तरीके से करेंगे। अब यहां पर जो कहानी निकल के आ रही है, अभी 2022 में बैठे हैं, 2027 तक से पहले पहले कभी भी चाइना अटैक कर सकता है taiwan पर। वहां पर taiwan पर हमले की योजना बनाते हुए चीनी सैनिक का जो एक ऑडियो लीक social media में हुआ, उससे खलबली मच गई, क्योंकि ऑलरेडी अमेरिका लगातार कह रहा है जब से यूक्रेन पर रूस का हमला हुआ कि चीन भी taiwan पर हमला कर सकता है, और वहां पे वो कहा था कि मैं अपनी सेना भी भेजूंगा, लेकिन चीन ने भी कहा अमेरिका आग से खेल रहा है और taiwan कार्ड से अपने हाथ जला लेगा। अब आपके मन में होगा आखिर मामला क्या है, 100 मील दूर स्थित taiwan को लेकर विवाद क्यों है? तो चीन taiwan को अपना हिस्सा मानता है, सीधी सी बात है। चीन का मानना है एक दिन taiwan फिर से चीन का हिस्सा बनेगा, 40 साल पुरानी कहानी है। और taiwan खुद को एक स्वतंत्र देश मानता है जिसका अपना संविधान है, वहां के लोगों द्वारा चुनी गई सरकार है। लेकिन एक इंटरेस्टिंग सी कहानी यह है कि taiwan पूरी दुनिया के लिए ज़रूरी है और आपके लिए भी। अब आप कहोगे मेरे लिए कैसे? जी हाँ, सुन लो कैसे। फोन से लेकर लैपटॉप, घड़ी से लेकर मोबाइल गेम, डेली यूज में आने वाली इलेक्ट्रिक उपकरण में लगने वाले सेमीकंडक्टर चिप का जो बिगेस्ट मार्केट है वो है taiwan. अकेले taiwan की एक ही company, Taiwan semiconductor manufacturing company, दुनिया भर की कुल सेमीकंडक्टर चिप का आधे से ज्यादा प्रोडक्शन करती है, आधे से ज्यादा। अब आप सोचो कितना बड़ा सप्लाई डिमांड का खेल है। अगर यहां से सेमीकंडक्टर कुछ भी अटैक हुआ, पूरा सप्लाई डिमांड ध्वस्त हो जाएगा, खराब नहीं होगा, ध्वस्त हो जाएगा। यानी आपको इजीली ना लैपटॉप मिलने वाले हैं, ना इजीली मोबाइल फोन, ना गाड़ियों में लगने वाले सेमीकंडक्टर। बिगेस्ट इशू क्रिएट होने वाला है।
और china चाहता है कब्जा करके इस इंडस्ट्री का मालिक बनना, यहां पर अपनी सत्ता जमाना। That's the big reason China के लिए भी taiwan ज़रूरी है, आपके लिए भी taiwan ज़रूरी है और पूरी कंट्री के लिए भी taiwan ज़रूरी है। अगर ये इन्फॉर्मेशन नहीं है तो फटाफट वीडियो को लाइक तो कर दीजिए मेरे दोस्त। अब यहाँ पर समझने की नीड यह है कि जब रसिया यूक्रेन का वॉर शुरू हुआ था तो किसी ने नहीं सोचा था कि ये वॉर इतना लंबा चलने वाला है जो आज तक चल रहा है। बड़े पैमाने पर बर्बादी हो रही है, उसका इंपैक्ट पूरा वर्ल्ड झेल रहा है। इन्फ्लेशन रिकॉर्ड लेवल पर, मंदी की तरफ देश जा रहे हैं, जीडीपी डाउन की कहानी आ रही है, रिसेशन की बात हो रही है। सेम कहानी भगवान ना करे china taiwan का हुआ तो जो इन्फ्लेशन, मंदी, रिसेशन नाम की बीमारी हमारे आसपास आ चुकी है वो हमारे शरीर में घुसकर हमें मार डालेगी। यानी जो चीज नहीं आई है, जिसको रोकने के लिए सरकारें लगी पड़ी है, उसको आने से कोई रोक नहीं पाएगा। और इस तरीके से जैसे कहते हैं ना, एक कैटलिस्ट की जरूरत होती है, तो ये वॉर एक कैटलिस्ट के लिए काम करेगा, कैटलिस्ट की तरह काम करेगा रिसेशन के लिए, और जो नहीं आने वाला होगा उसको भी लाके रख देगा। और ये सब चीजें फाइनली आएंगी स्टॉक मार्केट पर। जैसे रसिया यूक्रेन के वॉर से आपने क्या देखा, वॉर हुआ तो मार्केट गिरा, तो सेम कहानी अगर ये चीजें होती हैं तो वापस से मार्केट गिरेगा, ये एक सत्य है। बट उससे बड़ा सत्य क्या है? उससे बड़ा सत्य ये है, अभी से टेंशन नहीं लेने का। टेंशन लेने से कोई सॉल्यूशन होता नहीं। हमें पता है अभी जैसे रसिया यूक्रेन हुआ, बहुत सारे लोगों ने टेंशन लिया, क्या होगा कैसे होगा, झूठ मूठ में कई सारी उल्टी सीधी पोजीशन या उल्टी सीधी कहानियां कर ली, बट मार्केट कुछ दिन गिरा, लड़ाई लंबी चली, उसके बाद सारा वॉर कहानी अलग, बट इन्फ्लेशन रिसेशन की कहानी आपके सामने है जो मार्केट को बढ़ने नहीं दे रही। तो जैसे हमें हर चीज से सतर्क रहने की जरूरत है, तो जब तक china taiwan जैसी कहानी नहीं होती, क्योंकि डेटा खुद कहता है कि ये 2027 तक भी हो सकता है, ऐसा नहीं कि कल होना है, परसों होना है या 10 दिन में होना है, वो कोई नहीं जानता है। तो उस कंडीशन में हम अभी से लोड लेकर कोई भी गलत फहमी ना पालें, कोई भी टेंशन ना लें। जब होगा उस समय हम आपके लिए सारी डिटेल बनाएंगे कि कैसे पोजीशन काटना है, क्या करना है। तो अभी से लोड ना लें, ये मेरी भाई वाली रिक्वेस्ट रहेगी और उम्मीद करता हूं कि आप भी इस बात को मानेंगे। वैसे आपको क्या लगता है, china taiwan पर अटैक करेगा तो कब तक करेगा? कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए।
अब चलते हैं हम चार्ट पर। उससे पहले एक बहुत ही इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन, कल हमने एक वीडियो बनाई थी सीक्रेट पेनी स्टॉक की। वहां पर एक कमेंट आया कि I was not expecting such a nonsense and wealth destroyer stock from you. हमारी टीम ने रिप्लाई दिया, वीडियो आधा सुनेंगे तो यही लगेगा। इस वीडियो में हमने साफ-साफ बताया कि भैया हमें कहीं से ना आरओसी लग रही ना आरओई लग रही, प्रमोटर माल बेच के भाग रहे, तो हमें पूरा डाउट लग रहा है। जहां पे एक बार पंप होके डंप ऑलरेडी हो चुका है। मार्केट में न्यूज़ है बिग ऑर्डर की, बट हमें बहुत ही चीज़ों को ध्यान से समझने की ज़रूरत है, जल्दबाजी की ज़रूरत नहीं है। तो यहाँ पर I will request, और मैं आपका भाई हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट करूँगा, प्लीज़ आपका वक्त कीमती है, अगर समय देते हैं तो पूरी वीडियो देखें तभी सही मतलब समझ में आएगा, और आधा देखेंगे आधा सुनेंगे तो सिर्फ आपका नुकसान होगा और किसी का नुकसान नहीं होने वाला है। तो मैं उम्मीद करूंगा कि नेक्स्ट टाइम वीडियो देखते समय इस बात का पूरा ख्याल रखें, जिससे हम जो वीडियो बना रहे हैं हमारे पूरे परिवार को फ़ायदा हो, वो फ़ायदा ले सके। अब चलते हैं हम, कल देखिए PGEL के लेवल दिए थे चार्ट के साथ, और यूट्यूब पे 910 से 994 का हाई मारा। फिर उसके बाद HAL के हमने कल ट्विटर पे, Telegram पे और यूट्यूब पे दिया था, और वहाँ से 1928 का हाई मारा। तो उम्मीद करता हूँ कमाया होगा और आज वापस से नए लेवल। और साथ में ऐसे ही लर्निंग के लिए चार्ट, न्यूज़ किस तरीके से कॉम्बो है, तो Telegram पे हम सब डाल रहे हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। 2.5 लाख लोग जुड़ चुके हैं ट्विटर Telegram पे, आप भी जुड़कर फ़ायदा ले सकते हैं। निफ्टी के बारे में बात करें, निफ्टी लगातार अपने इस गैप को फील करने के बाद 16,700 के पास लगातार अटक रही है, तो यही इसका रेसिस्टेंस है। लेकिन जो इसने ब्रेकआउट दिया था 16,390 के पास दिया था, तो ये एक सपोर्ट और ये एक रेसिस्टेंस जिसके बीच में निफ्टी डांस कर रही है। तो बस इसी सपोर्ट रेसिस्टेंस पे हमें फोकस करना है फिलहाल। अगर हम बैंक निफ्टी की बात करते हैं, बैंक निफ्टी में ब्रेकआउट हुआ था, फिर ये गिर रहा है। ये जो सपोर्ट लेवल है 35,086 का है, तो जस्ट हमारा फोकस फिलहाल यही है। अब कल के लिए कौन से नए शेयर निकाले हैं वो आपके साथ शेयर कर देते हैं। उससे पहले डीमेट और ट्रेडिंग अकाउंट का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, उसको यूज़ करके आप अकाउंट ओपन कर सकते हैं। और अपस्टॉक के लिंक को अगर आप लोगों के साथ शेयर करते हैं तो अपस्टॉक हज़ार बारह सौ रुपये रेफरल भी आपको कमाने का मौका देता है, जो लिंक डिस्क्रिप्शन में है। तो अब हम बात करते हैं HDFC लाइफ से कहानी। यहाँ पे HDFC लाइफ पहले खोल लें।
यहाँ पर एच डी एफ सी लाइफ का ब्रेकआउट लेवल ऑलरेडी हमने 598 के ऊपर का आपके पास शेयर कर रखा था, जहाँ से 613 के पास गया और लगातार हर दिन वहीं पर अटका हुआ है। तो यानी पाँच सौ चौरानवे पंचानवे के पास में इसका सपोर्ट लेवल हो गया और इसमें तेजी होने के लिए 615 हो गया और ये लेवल टूटता है तो और नीचे हो गया। तो इस तरीके से फिलहाल हमें इस लेवल पर फोकस रखना है। नेक्स्ट स्टॉक है Angel One का, जहां पे Angel One एक टॉप, दूसरा टॉप, तीसरा टॉप लगाया है। यहाँ पे ये गैप है, तो वी हैव टू फोकस। 1565 के ऊपर निकलता है तो हम मानेंगे कि ये मेक और ब्रेक के तौर पे है, यानी ये सारे इसके रेसिस्टेंस से नहीं निकला तो यहाँ से गिर भी सकता है। उसके बाद नेक्स्ट स्टॉक है टानला प्लेटफॉर्म का, लगातार हम आपके साथ कवर कर रहे हैं, जिसमें तेरह सौ अस्सी, सॉरी, तेरह सौ पैंसठ के ऊपर में अच्छा लगता है, तो 1380 तक आज गया है, जहां पे अब 1340 का सपोर्ट भी है और कल अगर इसने तेजी करनी है तो 1380 के ऊपर निकलना ज़रूरी है, तो वी हैव टू फोकस यहाँ पे। उसके बाद नेक्स्ट स्टॉक है श्री रेणुका शुगर, जहां पे अगर इसने तेजी करनी है तो इसे तिरपन रुपये पचास पैसे चौवन रुपये के ऊपर चलना ज़रूरी है। नेक्स्ट स्टॉक है एलजी इक्विपमेंट, बट उससे पहले अगर आप सीखना चाहते हैं कि मैं ये मैजिकल स्टॉक कैसे निकालता हूँ, आखिर पीजीआईएल कैसे सोचा, एचएएल कैसे सोचा, कैसे मेगा ब्लास्ट हुआ, तो 10 जून की क्लास अभी से बुक कर लें। इंट्राडे, स्विंग, पोजिशनल सब मिलेगा, हैंड होल्डिंग मिलेगी, बिना कमिटमेंट का रिवीजन मिलेगा, मक्खन वाला स्टॉक सिलेक्शन मिलेगा। और जो आज इतना बिग भागा पीजीआईएल, आप कैसे होल्ड करोगे, आपको तो पता ही नहीं है। आप तो पाँच रुपये सात रुपये में प्रॉफिट बुक कर लोगे तो मोटा मुनाफा कैसे कमाओगे। इंट्राडे कैसे होता है, स्विंग कैसे होता है, बाइंग करके पैसा कैसे कमाते हैं, सेल करके पैसा कैसे कमाते हैं, हर एक चीज़ कैश में ट्रेड, फ्यूचर में ट्रेड, ऑप्शन में ट्रेड, हर जगह ट्रेड। तो वो सारी चीज़ें बेसिक से एडवांस तक कोई भी सीख सकता है, आप भी सीख सकते हैं, क्योंकि सीखेंगे तभी कमाएंगे, क्योंकि टिप्स के पीछे हर दिन दुनिया का पैसा डूब रहा है और बर्बाद हो रहा है। वहाँ पर इस महंगाई में सेकंड अर्निंग आपको एक नई ज़िंदगी दे सकती है। तो nine seven zero eight zero nine four three two one पे कॉल करें, हमारी टीम से बात करें और सीट बुक करें। यहाँ पर इस स्टॉक का जो सपोर्ट लेवल है 361 का है और अगर इसने अगर रैली करनी है तो 380 के ऊपर चलना ज़रूरी है।
उसके बाद बात करते हैं सीसीएल प्रोडक्ट्स की, जहां पे अगेन एक टॉप, दो टॉप, तीसरा टॉप और ये गैप। तो सेम लाइक दिस कि यहाँ पे 370 के पास का लेवल और 376, तो 376 के ऊपर अगर चलता है तो हम मानते हैं कि तेज़ी होगी और नहीं चलता है तो गिर सकता है। तो सेम अगर आप देखो तो Angel One का चार्ट, सीसीएल का चार्ट बिल्कुल एक जैसा दिख रहा है। तो ये होती है लर्निंग। एक चीज़ और, अगर लाइफ में 1% का भी वैल्यू एडिशन आपको लगता है कि आपका भाई आपकी ज़िंदगी में कर रहा है, तो वीडियो को ज़रूर व्हाट्सएप पे, फेसबुक पे, ट्विटर पे, जहाँ भी आपके दोस्त हैं, जहाँ भी आप कर सकते हैं, ज़रूर शेयर कीजिए। अगर आपके लाइफ में 1% का भी वैल्यू एडिशन है और दूसरों की ज़िंदगी में भी 1% का भी वैल्यू एडिशन आएगा, तो वो पहली दुआ, पहला आशीर्वाद सिर्फ आपको देने वाले हैं। तो हमें आपकी दुआएं मिलती हैं, आपको भी बहुत दुआएं मिलेंगी। अगर आपको लगता है कि सच में हम 1% का वैल्यू एडिशन दे रहे हैं तो करना बिल्कुल मत भूलिएगा। सीखते रहें, कमाते रहें और प्यार देते रहें। Thank you so much.